क्या आपने कभी शिमला मिर्च की चटनी खाई है नहीं ना अस्सलाम उलेका मैं हुशा मुहमद रफी और आप देख रहे हैं फूड सेकरेट रेस्पी यूटूब चैनल तो आज हमारे किचन में बनिया बहुत जबरदस सी मज़ेदार सी चटखारी सी शिमला मिर्च की चटनी बगैर स्किप की आपने ये पूरी वीडियो देखनी है इस चटनी को बना के आप 6 महिने के लिए 8 महिने के लिए आराम से इस्तमाल कर सकते हैं अगर आपको ये आज की रेस्पी अच्छी लगे इसको लाइक करें शेयर करें तो आए फिर देखते हैं आज की बहुत जबरदस सी शिमला मिर्च की चटनी की रेस्पी तो आईगे अलापा के नाम से आज की बहुत जबरदस सी शिमला मिर्च की चटनी की रस्पी शुरू करते हैं बनाना इस चटनी को बहुत ही असान है और बहुत ही मज़िक बनती है इस चटनी को बना किया आप पूरे 6 महीने के लिए 8 महीने के लिए इस्तमाल कर सकते हैं ये बिलकुल भी हराब नहीं होती फ्रिज के अंदर रखके आप इसको यूज कर सकते हैं यकीन माने आपके गरवाले सालन कम और ये चटनी ज़्यादा खाएंगे बगया स्किप किया आपने ये पूरी विडियो देखनी है तो शिमला मिर्च की चटनी मिनाने के लिए देखी मैंने टमाटर लिये थे आदा किलो अच्छी तरह दो लिया था दोने के बाद मैंने इनको मोटा मोटा काट लिया दस अदद लिया मैंने किश्मीरी लाल मिर्च सूकी वाली ड्राई वाली टमाटर के अंदर ही मैंने इनको भूगो के रख दिया था अगर आपके पास कश्मीरे लाल मिर्च नहीं है तो आप इसके अंदर दूसरी मिर्च भी शामल कर सकते हैं लेकिन वो आपने कम शामल करनी है वो थोड़ी सी तीखी होती है इस बात का आपने हिया रखना है तो इसके अंदर शामल कर देंगे 2-3 टिबल स्पून अदरक अब आपने क्या करना है सारी चीजिएं को ब्लेंडर के अंदर ढालने और इसका स्मूध पेस्ट आपने बना कर लेना को इसके अंदर पाने वगयरा डालने की जरूरत नहीं है तो बना लेते हैं पेस्ट मैंने बना लिया देखिए कितना जबर्दस हमारा पेस्ट बनके त्यार हो गया कोई इसके अंदर मैंने पाने वेगरा शामल नहीं था किया अब आपने इसके अंदर दो दिन और चीज़ें शामल करनी है तो सबसे पहले शामल कर देंगे दो टेबल स्पून भर के टमार्टर पेस्ट इजी लिए आपको मार्केट से मिल जाता है बेकरी से बहुत जबर्दे से फलेवर आएगा और कलर आएगा एक टी स्पून इसके अंदर शामल किया मैंने सौंफ एक टेबल स्पून कुटिव मिर्चे एक टी स्पून स्फेध मिर करते हैं कि शिमला मिर्च को आपने किस तरह काटने हैं और किस तरह आपने इसको दो के रखना है तो देखिए शिमला मिर्च ले लिए मैंने 700 ग्राम यह एक किलो से थोड़ी सी कम है अच्छी तरह मैंने इनको दो लिया था दोने के बाद मैंने अच्छी तरह इनको अब आपने इसको काटने हैं, तो काटना आपने किस तरह है कि इस तरह आपने इसको उपर से काट लेने हैं, काटने के बाद आपने इसके अंदर से बीज निकाल लेने हैं, बीज निकालने जरूरी हैं, वह आपने इसके अंदर शामल नहीं करने हैं, इस तरह अंदर से बीज से यह कट जाती है और जल्दी काम हो जाता है इससे तो इसी तरह सारी शिम्ला मिर्च काट लेती हैं तो फिर आपको दिखाते हैं तो देखिये सारी शिम्ला मिर્च को मैंने काट लिया है बहूत जबरदसा शिम्ला मिर्च कटके त्यार होगी है अभी शिम्ला मिर्च का क्वई काम नहीं च banana दूसरी तरफ आपनि इसको कुप बढ़ी काटना है तो शिम्ला मिर्च की च He को बसे बापने का क्रिया है तो श एक कप बरके इसके अंदर शामल कर देंगे कुकिंग ओईल मैंने कुकिंग ओईल का इस्तमाल किया आप इसके अंदर सरसु का ओईल भी शामल कर सकती है एक कप बरके उससे भी बहुत जबर्दर सा चटनी का फ्लेवर आएगा अब आपने फ्लेमोन करनी है और हाइ फ्लेम के आपने प्यास को और लसन को लाइट सा गोल्डन करना है अब आपने इसके अंदर शामर करकर देने हैं जो हमने सारी चीजों का पेस्ट बना के रखावा था फ्लेम हाई कर देनी है आपने और हाई फ्लेम के ओपर आपने इस सारे मिसाले को अच्छी तरह भूनना है पांच से चटनी तियार होगी बिलकुल भी आपने इसके अंदर पानी नी छोड़ना सारा टमाटरा का पानी आपने इसके अंदर ड्राई करना हाई फ्लेम को पर पांच से साथ मिट के लिए देखिए 5-7 मिंट होगी है 5-7 मिंट के लिए अच्छी तरह मसाले को हमने हाई फ्लेम के उपर भून लिया बहुत जबरदस सा मसाला हमारा भून गया है और देखिए कितना जबरदस मसाले का कलर आ गया है अब आपने इसके अंदर शामल कर देना है शिमला मिर्च जो हमने काट के रखी हुई थी शिमला मिर्च के अंदर कोई आपने पाने उगया शामल नहीं करना इसको दम के अंदर पकाना है मसाले के अंदर अच्छी तरह मिक्स करेंगे मिक्स करने के बाद आपने इसको उपर से कवर कर देना है slow flame के उपर 10 मिंट के लिए बीच बीच में चमचा आपने इसके अंदर जरूर चलाना है तो मिलते हैं निशालला 10 मिंट बाद flame आपने बिल्कुल slow रखनी है कोई इसके अंदर पाने वगरा डालने की जरूरत नहीं है दम के अंदर शिमला मिर्च को हमने पकाना है थे जरूरец अब्ड़ चमचा नहीं है कि देखें, यह आप टेबल स्पून बर गरें नियुक्त से वेशाल करने के शिरका अगर आपके पास तो आप शिरका आप долларов निवनी चींजाया का ये फैदा होता है एक चटनी का फ्लेवर और पढ़ जाता है दूसरा ये बिल्कुल भी हराब नहीं होगी आप इसको मिफूज करके रख सकते हैं फ्रिज के अंदर पूरे छे से साथ महीने के लिए और आट महीने के लिए एक से दो मिट के लिए मैंने हाई फ्लेम के उपर इसको बूल लिया दनिया और सिरका शामल करने के बाद अब मैं इसके फ्लेम बंद कर रहा हूं बहुत जबरदस ही हमारी शिम्रा में इसके चटनी बनके त्यार हो गई है अलहमदुलिल्ला अलहमदुलिल्ला देखिए इस त अंदर चटनी शामल करते नहीं है शिम्रा मिर्च की चटनी को हमने जार के अंदर निकाल दिया देखिए कितनी जबरदस हमारी शिम्रा मिर्च की चटनी बनके त्यार हो गिया कितना जबरदस इसका कलर आ गया है जब भी आपका दिल करेए चटनी खाने का तो एक चमंज न चेए महीने के लिए आठ महीने के लिए आप सकते हैं जरूर बनाएगा तो अगर आपको जिए मेरी आज की रैस्पी अच्छी लगए इसको लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें जिसका नाम है फूर्ट सीकर्ट रैस्पी और साथ में नोटिफिकेश के साथ अल्ला हाफिज